हेलो दोस्तों, वेलकम। vaidya ji ki diary में आज अस्थमा या दमा के लिए बहुत ही सिंपल और आसान सा योग बताने वाला हूँ, जिसे हर कोई इस्तेमाल कर सकता है आसानी से। तो आइए इसके बारे में पूरी डिटेल्स जानते हैं। लोग कहते हैं कि दमा दम के साथ जाता है, कुछ हद तक यह सही भी है, पर यदि सही ट्रीटमेंट मिले तो यह बीमारी ठीक भी हो जाती है। इसके लिए आयुर्वेद में कई तरह की शास्त्रीय औषधियाँ हैं जो बीमारी को दूर करने में सक्षम होती हैं। इसके अलावा कई तरह के अनुभूत योग भी हैं जिसे वैद्य लोग रोगियों पर प्रयोग करते हैं। ऐसा ही एक योग है जिसे मैं बताने वाला हूँ, जिसका नाम है swasnashak yog. इसके लिए सिर्फ दो चीज़ें चाहिए होती हैं, देसी गेहूं और हल्दी। दोनों ऑर्गेनिक हो तो अति उत्तम। गेहूं लेना है 200 ग्राम और हल्दी लेना है 100 ग्राम। swasnashak yog की निर्माण विधि, इसे बनाने का तरीका बहुत ही आसान है। मिट्टी के बर्तन में गेहूं को चूल्हे पर रखकर जलाना है कोयला होने तक। इसी तरह से हल्दी को भी चूल्हे पर रखकर जलाना है। यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि इसे जलाकर राख नहीं करना है, बल्कि जलाकर कोयला होने तक ही इसके जलाना, काला होने तक। ठंडा होने पर इसे कुट पीस कर बारीक पाउडर बनाकर रख लेना है। बस swasnashak yog जो है तैयार है। अब जानते हैं swasnashak yog की मात्रा और सेवन विधि। इसे कल्प विधि से कुल इक्यावन दिन तक प्रयोग करना होता है, विशेष विधि से। पहले दिन इसे पाँच ग्राम सुबह खाली पेट पानी से लेना है, रोज़ एक बार। इसी तरह से रोज़ एक ग्राम का डोज बढ़ाते हुए पच्चीसवें दिन तीस ग्राम का डोज हो जाएगा। इसके बाद रोज़ एक ग्राम डोज कम करते हुए जब पाँच ग्राम पर डोज आ जाए तो इसे बंद कर दें। यह वयस्क व्यक्ति की मात्रा है। कल्प विधि से इक्यावन दिनों तक प्रयोग करने से अस्थमा और कफ वाली खांसी से मुक्ति मिल जाती है। वैद्य जी की डायरी में आज इतना ही। इसके बारे में कोई सवाल हो तो कमेंट करके पूछिए। जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और इसी तरह की दूसरी जानकारियों की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। स्वस्थ रहें, सुखी रहें। जय हिंद, जय आयुर्वेद।